तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे।
Hello guys, welcome to my new blog. मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे से और स्वस्थ होंगे। तो आज बजे हैं सुबह के आठ। तो आप सभी को मेरे तरफ से प्यार भरा गुड मॉर्निंग। तो देखिए मैं हूं अपने फार्म में और ये देखिए, ये देखो यहाँ जानवर वगैरह बंधी हुई हैं। तो हे गाइस, चैनल पे बने रहिए और ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं और दिखाता हूँ मैं आपको हमारा मोहन। और ये देखिए जा रहा है, अब ये खाने के तलाश में है। मैं जा रहा हूँ, खाना लेके आता हूँ इसको, फिर मैं इसको खिलाता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको। आज देखिए मैं ये आटा लिए हूँ और मोहन को खिला रहा हूँ। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ। आज आप देख सकते हो ये है मोहन। मैं आया था देखो रोड, तो मुझे मेरा पीछा करते करते आ गया है यहाँ तक। तो देखिए कि मुझसे कितना प्यार करता है और इसको मैं खाना खिलाता हूँ रोज़। और आप देख सकते हो ये मैं जिधर को जाऊँगा ना उधर को मेरे पीछे पीछे आएगा, देखना। आ ये देखिए आ रहा बंदा, ये देखिए आ रहा है। इसका कोई इशू नहीं है, मुझसे इतना प्यार करता है, मुझे पहचानता है ना, इसलिए मेरे पास पास आता है। यहाँ पे अपने कृषि फार्म में, और मैं अभी देखो चारपाई में बैठा हुआ हूँ। ये देखिए चारपाई है और मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ। और मैं थोड़ी देर के बाद जाऊँगा, नहाऊँगा और खाऊँगा। एकदम यही ग्रामीण इलाका है तो एकदम मैं यहाँ पे मस्त रहते हैं। अपना जो घरेलू कार्य हुआ, कृषि कार्य हुआ तो थोड़ा बहुत करते हैं और इसके बाद एकदम मौज मस्ती करते हैं। और देखिए ये है हमारा पैरट, ये देखिए। अब मैं जाता हूँ अपने पैरट के पास और मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि हमारा पैरट क्या कहता है और कैसा बोलता है। तो देख सकते हैं आप, पट्टू दूध रोटी, पट्टू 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 पट्टू। देख सकते हैं गाइस आप, ये हमारा तोता बोलता है और ये बहुत पढ़ता है, बिट्टी दूध रोटी चित्रकोटी और सीताराम ऐसा करके बोलता है। और ये देखिए हमारे पूरे फार्म का लोकेशन, यहाँ पे हमारे छानी में जानवर वगैरह बनते हैं। और ये है कुट्टी मशीन, चारा कतरने वाली, इसी से हम चारा कतरते हैं। और देखिए ये है हमारा कृषि फार्म और मैं अब जा रहा हूँ इसके बाद घर। तो घर में दिखाऊंगा मैं क्या क्या करता हूँ, जो जो मैं दिन में कार कर करूँगा वो आप आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। देखिए गाइस, अब ये इसका पेट भर गया है और ये बचा है आटा। अब गाइस आप देख सकते हो मैं आटा खिला रहा हूँ मोहन को और देखो कितने प्यार से खा रहा है। और ये दो ढाई साल से ही हम खिलाते आ रहे हैं। जब ये छोटे छोटे बच्चे थे दो या तीन दिन के, जब ही से मैं इनको ले आया था अपने फार्म से। इनकी मम्मी जो थी तो शिकारी जानवरों का शिकार हो गई थी, तभी से मैं मेरे पास हैं और मैं इनको पर डे खाना खिलाता हूँ। ये आटा गूंद के और ये गोली बना के देखो कैसे प्यार से खा रहा है। और ये दो ढाई साल के हो गए हैं, अब ये बिल्कुल आज़ाद हैं, इनको कोई दिक्कत नहीं है, ना इनको पकड़ा जाता है, ना इनको छुआ जाता है, ना आदमी के पास आता है, केवल खाना खाने आते हैं। तो हम अपना फ़र्ज़ पूरा करते हैं और इनको सुरक्षित रखने की कोशिश करते हैं। गाइस आप भी सुरक्षित रखने की कोशिश करिए। अब गाइस आप देख सकते हो ये है कृषि फार्म में और ये देखो नाच रहे हैं, कितना अच्छा लगता है नाचते हुए। और आप देख सकते हो ये देखिए कितना अच्छा नाच रहा है।
जिसे तुम्हारी जिंदगी से जाना है ना, वो तुम्हारी हर कोशिश करने के बाद भी चला जाएगा, और जिसे तुम्हारी जिंदगी में रहना है वो तुम्हारे हर नखरे को सह के भी तुम्हारे साथ रहेगा।
और देखो पंखे कैसे हिला रहा है, ये देखो इनका ताल होता है, इसीलिए ये पंखे हिलाते हैं। जैसे आदमियों का म्यूजिक होता है इसी तरह इनका भी एक ताल होता है। देखिए सिस्टर भी है और सिस्टर के पास नाच रहे हैं, सिस्टर सेल्फी ले रही है। ये देखो दोनों मोहन हैं एक साथ, जो मैं अभी ब्लॉग में उसको खाना खिलाने गया था, तो देखो खा पी के एकदम मस्त डांस कर रहे हैं। दूसरा पक्षी आएगा तो उसको हम खिलाएंगे। तो हे गाइस चैनल पे बने रहिए कंटिन्यू, और मैं दिखाने की सब कोशिश करूंगा कि कैसे पक्षियों को सुरक्षित रखा जाता है, कैसे उनको उनका प्यार मिलता है। तो हे गाइस चैनल पे बने रहिए। गाइस आप देख सकते हैं ये देखो आया और ये है, देखिए देखिए इतना आटा बचा हुआ है और ये इसने पूरा आटा खा लिया। और दे, देख सकते हैं आप ये है। अब इसके पंख निकलने लगे हैं बड़े बड़े नाचने वाले, और ये अब काफ़ी दो ढाई साल का हो गया है। ये बचपन से ही रहा है हमारे साथ। तो गाइस अब इसी तरह के मज़ेदार ब्लॉग आपको हम दिखाते रहेंगे। और अभी एक मोहन का पता ही नहीं है वो कहाँ है, कहीं घूमता होगा। ये एकदम आज़ाद रहते हैं और इनका कोई रोक टोक नहीं रहता। तो गाइस चैनल पे कंटिन्यू बने रहें। इससे सावधानी करनी पड़ती है और गांव मोहल्ले के लोग भी इससे परेशान हो जाते हैं। देख लो अब मारने के चक्कर में है, मेरे पीछे पीछे घूम रहा है। ये देखो पेड़ों के चक्कर लगाता है, ये देखिए।
देखिए मैं घूम रहा हूँ पेड़ के पीछे पीछे और ये आ रहा है। गाइज आपने देखा ही होगा कि मैंने खाना खिलाया और खाना खा के उन्होंने डांस भी किया। तो आप सम, आप समझ सकते हो कि वो पक्षी हमसे कितना प्यार करते हैं, क्योंकि वो बचपन से ही हम हमारे साथ जुड़े रहे ना, तो उनको एकदम कोई डर नहीं है। पर लेकिन दूसरा बंदा उनको कोई पकड़ नहीं सकता, एकदम वो आज़ाद रहते हैं, वो राष्ट्र पक्षी हैं, हम उनको कैद भी नहीं कर सकते। तो इसी तरह की हम बचपन से ट्रेनिंग दी गई है और मजबूरी थी उनको लाने के लिए, सुरक्षित करने के लिए, इसलिए मैं ले आया हूँ। नहीं कानूनन अपराध भी है उनको उनको पालना, तो उनको सुरक्षित करने के लिए कोई भी व्यक्ति ला सकता है, उनको मतलब दंडित नहीं किया जा सकता। और वो एकदम प्राकृतिक में एकदम स्वतंत्र रहे वो और आज़ाद रहें। जहाँ भी अगर वो मुसीबत में हो तो आप लोग भी बचाने की कोशिश करिए। तो I hope आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करें। तो अब मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।
जिसे तुम्हारी जिंदगी से जाना है ना, वो तुम्हारी हर कोशिश करने के बाद भी चला जाएगा, और जिसे तुम्हारी जिंदगी में रहना है वो तुम्हारे हर नखरे को सह के भी तुम्हारे साथ रहेगा।